कई बार आपको किसी इमरजेंसी के कारण ट्रेन चार्ट तैयार होने के बाद भी रेल टिकट कैंसिल करना पड़ता है, लेकिन ऐसी स्थिति में भी आपको टिकट कैंसिलेशन के रिफंड की चिंता होती है कि रिफंड मिलेगा या नहीं या कितना मिलेगा, कब मिलेगा। आईआरसीटीसी ने इसकी जानकारी देते हुए बताया है कि किसी कारण से अगर चार्ट तैयार होने के बाद भी अगर आप ट्रेन टिकट कैंसिल कराते हैं तो भी आप रिफंड क्लेम कर सकते हैं। आइए जानते हैं आज के वीडियो में। इससे पहले अगर आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से कर ले ताकि ऐसे वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए और बेल आइकॉन को दबाना न भूले। आईआरसीटीसी ने अपने ट्विटर हैंडल पर एक वीडियो शेयर कर बताया कि भारतीय रेलवे बिना यात्रा किए या आंशिक रूप से यात्रा किए गए टिकटों को कैंसिल करने पर रिफंड देता है। इसके लिए आपको रेलवे के नियमों के अनुसार टिकट डिपॉजिट रसीद टीडीआर जमा करना होता है। अब जानिए आखिर आप कैसे भर सकते हैं ऑनलाइन टीडीआर। इसके लिए आप सबसे पहले आपको आईआरसीटीसी की ऑफिशियल वेबसाइट www.irctc.co.in पर जाना होगा। अब होम पेज पर जाकर my account पर क्लिक करें। उसके बाद अब ड्रॉप डाउन मेन्यू में जाकर माई ट्रांजैक्शन पर क्लिक करें। अब यहाँ आप फाइल टीडीआर ऑप्शन में किसी एक विकल्प का चयन कर फाइल टीडीआर करें। उसके बाद अब आपको उस व्यक्ति की जानकारी दिखेगी जिसके नाम पर टिकट बुक है। और फिर अब यहाँ आप अपना पीएनआर नंबर, ट्रेन नंबर और कैप्चा भरें और रद्द करने के नियमों के बॉक्स पर टिक करें, जिसके बाद अब आप सबमिट बटन पर क्लिक करें और इसके बाद आपको बुकिंग के समय फॉर्म में दिए गए नंबर पर एक ओटीपी आएगा और यहाँ ओटीपी डालने के बाद सबमिट पर क्लिक करें। पीएनआर विवरण को सत्यापित करें और रद्द टिकट विकल्प पर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ आपको पेज पर धनवापसी यानी रिफंड की राशि दिखेगी। बुकिंग फॉर्म पर दिए गए नंबर पर आपको एक कंफर्मेशन मैसेज मिलेगा जिसमें पीएनआर और रिफंड की विस्तृत जानकारी होगी। ऑनलाइन के अलावा आप ऑफलाइन भी टिकट का टीडीआर जमा कर सकते हैं। इसके लिए आपको टिकट काउंटर पर जाकर फॉर्म फिल करके सबमिट करना होगा। यहाँ पर आपको बता दें कि अगर आपने काउंटर टिकट लिया है तो उसका टीडीआर आप ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों तरीके से जमा कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने ऑनलाइन आईआरसीटीसी की वेबसाइट से टिकट लिया है तो आप सिर्फ ऑनलाइन ही टीडीआर फिल कर सकते हैं। अगर रेलवे से जुड़ी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को सोशल मीडिया में ज़रूर शेयर करें। आगे आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं, कमेंट में ज़रूर बताएं। और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद।